मनोजीत मंडल, Amit Shah के साथ वो केमिस्ट्री बन पाएगी जो कि एक राज्य के मुख्यमंत्री और देश के गृह मंत्री के बीच होनी चाहिए।
जी।
वो भी तब जब Amit Shah खुलकर ये कहते रहे कि हमारी रैली तक नहीं होने देती, उनके अफसर हमारे हेलीकॉप्टर नहीं उतरने देते।
बिल्कुल। देखिए, केमिस्ट्री बिल्कुल बन सकती है, लेकिन केमिस्ट्री के लिए एक एनवायरनमेंट भी चाहिए। अब यहाँ ये हो रहा है कि हमारा जो TMC का जो चुने हुए जो आदमी है, काउंसिलर हो, एमएलए हो, उन लोगों का भगा के ले जा रहे हो। ठीक है, उन लोगों को भागने की उन लोग कोशिश कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, डेमोक्रेसी में कर सकते हैं, लेकिन इसके पीछे भी एक शर्त होना चाहिए, क्योंकि आप TMC के चुने हुए एमएलए और काउंसिलर हो, आप रिजाइन क्यों नहीं करते हो? तो, तो Amit Shah जी को और मोदी साहब को इन लोगों को ये सलाह देनी चाहिए कि तुम आओ, उसी रिजाइन करके BJP में आओ। वो काउंसिलर एमएलए रह गए TMC के, लेकिन जा रहा है। ये कौन सा गणतंत्र है भाई साहब? यहाँ पर एनआरसी का धमकियां दे जा रहा है कि सब सब हर बंगाल में बंगाल को कंगाल कहते हो, बंगाल में सब घुसपैठिया है, सब बांग्लादेशी रहते हैं, यहाँ पर कोई बंगाली नहीं है, सब बाहर से बाहर से लोग आते हैं, यहाँ यहाँ में मुसलमान तुष्टिकरण चलता है, सिर्फ दुर्गा पूजा नहीं होता है, सरस्वती पूजा नहीं होता है। इस तरह का माहौल जब आप तैयार करोगे झूठ के आधार पर, कैसे केमिस्ट्री बनेगी? ये तो आप लोग तो जीते हो, आप लोग बहुत बहुत ही बड़ा मैंडेट मैंडेट आप लोगों को मिला है, देश के लोग आप लोगों का आशीर्वाद किए हैं, उसके बावजूद भी आप लोग ममता दी को टीज कर रहे हो, इसको क्या कहोगे? वो जब जाते हैं कॉन्वॉय, उनके कॉन्वॉय के आगे आगे जय श्री राम कहते हो, ये तो टीजिंग नहीं, ये तो टीजिंग है।
जय श्री राम कहने से चिढ़ जाती हैं क्या वो?
ये इस तरह का छेड़खानी, इस तरह का टीजिंग क्या इतना बड़ा पार्टी को शोभा देता है?
सर, जय श्री राम कोई छेड़खानी या टीजिंग है क्या? मनोजीत दादा, मैं आपको बोलूं, जैसे मैं हरियाणा से आता हूं, वहां तो लोग, सुनिए ना, एक छोटी सी चीज बता रहा हूं, मैं हरियाणा का रहने वाला हूं मनोजीत दादा, वहां तो लोग मिलते हैं, सामने वाले को कहते हैं जयराम जी की।
बिल्कुल आप जब रोहित जी, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल।
अब मैं आपसे कह दूं जयराम जी की, तो मैं आपको छेड़ रहा हूं क्या, या बदतमीजी कर रहा हूं क्या आपके साथ?
बिल्कुल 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। आप आप मेरे को, मेरे साथ आप वन टू वन मुलाकात हो, आप जयराम जी कहो और आप श्रीराम जय श्री राम कहो, कोई प्रॉब्लम नहीं। सीएम का कन्वॉय जा रहा है, बाहर से बाहर से लोग पीछे से आके ये कन्वॉय के सामने आके कहते हैं जय श्री राम। ये कौन सा तरीका है जय श्री राम कहने के? सामने सामने जाओ कहो ममता दी जय सलाम जय श्री राम, बात ठीक है। वही ममता दी कह रहे हैं अरे मेरे सामने आके कहो, बाहर से पीछे से आके बोलते हो, मेरे कन्वॉय के सामने कूद जाते हो, ये कौन सा तरीका है? जय श्री राम या जय राम जी कुछ भी बोलो, कोई तरीका होता है ना बोलने का। और क्यों ये Amit Shah जी मोदी जी इन लोगों को छोड़ के गए हैं? अरे इतना बड़ा मैंडेट मिला है आपको, इस तरह, इस तरह का टीजिंग करने का क्या मतलब होता है? आप ही सोचिए। सब कुछ कहने का एक स्लोगन भी है, अच्छा स्लोगन आप, आपके लिए, आपके लिए अच्छा स्लोगन है, हमारे लिए नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी आप कह सकते हो। इस तरह से कहो, जब जब वो कन्वॉय जा रहे हैं, कन्वॉय से आगे आप उतर के,
मतलब आप ये मानते हैं कि जय श्री राम आपकी पार्टी के लिए अच्छा स्लोगन नहीं है, आप ये कह रहे हैं कि जय श्री राम आपकी पार्टी अच्छा स्लोगन नहीं मानती है।
ये हो सकता है, ये तो आपके पार्टी का स्लोगन है। आ, हमारा स्लोगन है जय हिंद, जय बांग्ला हमारा स्लोगन है, वंदे मातरम हमारा स्लोगन है।
जय श्री राम, जय श्री राम, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड।
तो BJP का, BJP का स्लोगन ये नहीं हो सकता है।
जय श्री राम पर किसी राजनीतिक पार्टी की ठेकेदारी या बपौती है क्या?
जय श्री राम, जय श्री राम तृणमूल का स्लोगन नहीं है, ये BJP का स्लोगन है।
एक सेकंड सर, नहीं नहीं, ये क्या जय श्री राम पर किसी राजनीतिक पार्टी की ठेकेदारी या बपौती है क्या? संगीत रागी बोलना चाहते हैं, लेकिन उसके पहले जल्दी संबित पात्रा जवाब दे दीजिए, फिर संगीत रागी बोलिएगा। संबित, छोटा सा जवाब बोलिए। वो कह रहे हैं आप लोग छेड़ने के लिए, टीज करने के लिए जय श्री राम बुलवाते हैं।
देखिए विडंबना देखिए, देखिए विडंबना देखिए रोहित जी, ये वही पॉलिटिकल पार्टी है TMC, जब कश्मीर में जवानों के ऊपर बदमाश पथराव करते थे तो कहते थे ये तो बच्चे हैं, ये तो अभिव्यक्ति है, पत्थर ही तो फेंक रहे हैं, आप पेलेट गन क्यों चला रहे हैं? और अब कह रहे हैं कि जहां mamata banerjee जाती है ये बदतमीज लोग आके उनके ऊपर जय श्री राम जय श्री राम करते हैं और उनको टीज कर रहे हैं, उनको छेड़खानी कर रहे हैं। आप जरा समझिए किस प्रकार के डुअल स्टैंडर्ड के लोग हैं। दूसरी बात है, मुझे इससे याद आता है कि जिस प्रकार इसी बंगाल की भूमि में अंग्रेजों को भगाने के लिए यहीं पर वंदे मातरम का सृजन हुआ था। वंदे मातरम, जहां अंग्रेजों को लोग देखते थे वहीं कहते थे वंदे मातरम वंदे मातरम, अंग्रेज परेशान हो जाते थे। आज मुझे आश्चर्य हो रहा है कि उसी भूमि में अगर जय श्री राम कह दिया जाता है तो mamata banerjee जो बंगाल की मुख्यमंत्री है वो परेशान हो जाती है। सोच के देखिए, एक आंदोलन बंगाल में खड़ा हो गया है।
सर, mamata banerjee अंग्रेज हैं क्या, जो उनको भगाने के लिए आप जय श्री राम को नारे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, सिर्फ अंग्रेज नहीं है, mamata banerjee शत्रु है, एनिमी है।
नहीं, आप इसके पट को नहीं समझ रहे हैं। अंग्रेज नहीं कह रहा हूं, वो आप पट को समझिए ना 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 सुनिए, आप आपको समझना पड़ेगा कि एक रिवॉल्यूशन जन्म हो रहा है। एक एक फ्रेज, एक एक सेंटेंस जय श्री राम बंगाल में तुष्टिकरण के खिलाफ एक बहुत बड़े आंदोलन को जन्म दे रही है और mamata banerjee तिलमिलाए हुए हैं, उनकी तिलमिलाहट, उनकी परेशानी दिख रही है।
सम, संबित पात्रा जी, संबित पात्रा जी, जय श्री राम इस देश का एक सांस्कृतिक पारंपरिक अभिवादन है, उनकी आस्था के प्रदर्शन का एक प्रतीक है। आपने उसको राजनीतिक नारे में बदल दिया ना।
क्यों जय श्री राम राजनीतिक नारा कैसे हो सकता है? आप अगर कहेंगे कि हाँ मैं तुष्टिकरण करूंगी, आप अगर कहेंगे कि नहीं आपको विसर्जन दुर्गा मूर्ति का बंद करना पड़ेगा क्योंकि मुहर्रम है, आप अगर अनेक जगहों पर सरस्वती पूजा नहीं होने देंगी, तो ये जनता क्या दबती रहेगी? ये जनता लोकतंत्र में रहती है, इस जनता का अधिकार है कि लोकतांत्रिक तरीके से आप ये जय श्री राम का नारा क्यों शुरू हुआ? क्योंकि एक सभा में जब चार लोगों ने जय श्री राम कहा, mamata banerjee ने उनको अरेस्ट करवाया। तो लोकतंत्र में इसी प्रकार से प्रहार होता है, पत्थर से लड़ाई से प्रहार नहीं होता है, पॉलिटिकल वायलेंस से लड़ाई नहीं होता है, इसी प्रकार से जनता प्रहार कर रही है।
ठीक, ओके, अब जल्दी से संगीत रागी, ओके।